Okay, let's start without wasting time. आज हम लोग दो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को काम करेंगे जो बहुत मेरे पास कॉमन क्वेश्चंस आते हैं। पहला क्वेश्चन कि हम मॉर्निंग में प्रॉफिट कमा के बैठ जाते हैं, पर इवेंचुअली जब हम उठते हैं तो लॉस लेके उठते हैं, जो भी डे ट्रेडर्स होते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आपका ये आता है कि हम लोग एक प्रोफेशनल trading की तरह किस तरीके से trading करें, ठीक है ना, और उसमें आप किस तरीके से प्रॉफिटेबल कन्वर्ट हो सकते हो, ठीक है। सबसे पहले नंबर पर हमारा क्वेश्चन आता है कि मॉर्निंग में प्रॉफिट कर लिया लेकिन ख़त्म करते करते और लॉस ही कर लिया, चाहे आपने ओवर trading करी हो व्हाटसोएवर। सिंपल एक चीज़ बताओ मुझे, लेट्स से आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ आज निकाले, एग्जाम्पल लेते हैं, किसी का वन लाख होगा, किसी का टेन लाख होगा, किसी का वन थाउजेंड होगा, depending on the size of the capital, ठीक है। जब आपने टेन थाउजेंड निकाल लिए तो आपका एक टारगेट ये होना चाहिए कि मुझे एटलीस्ट घर में पाँच हज़ार रुपये लेके आने हैं, ठीक है। अब इस पाँच हज़ार रुपये में जब भी जो भी मैं नेक्स्ट ट्रेड लूँगा ना, उसमें मेरा रिस्क पाँच हज़ार होगा। कैसे कैलकुलेट होगा अभी देखते हैं। चलो, ये आज का अपना TELEGRAM है। जो लोग भी कहते हैं ना कि LIVE TRADING नहीं करते, LIVE TRADING में इसी जो भी मैं ट्रेड्स लेता हूँ मैं इसके ही शेयर्स करता हूँ nifty banknifty में, ठीक है। स्टॉक्स की अलग से एनालिसिस होती है। आप देखोगे मॉर्निंग के अंदर 9:23 पे 17, 5, 25, 30 के बीच में हम लोगों ने सेल किया था nifty को, ठीक है, ध्यान से सुनना। और banknifty को 39,900 पे, banknifty ज़्यादा क्वांटिटी में करी थी, मतलब फुल क्वांटिटी में, और ये हाफ क्वांटिटी में। हमारा टारगेट कितना था, फाइव एस एल था हमारा 560 का, ठीक है। यानी कि हमारा एस एल, अभी उनको जो लोग कैलकुलेशन में कैसे करते हैं ना कि लॉस कैसे डिटरमाइन करें, वो एस एल है 30 पॉइंट्स का, ठीक है। और टारगेट कितना था अपना, टारगेट है अपना तकरीबन तकरीबन मोटा मोटा आप मान के चलो कि 60 पॉइंट्स, 50 पॉइंट्स ये और 80 पॉइंट्स, 70 टू 80 पॉइंट्स का टारगेट है, ठीक है। ये अपना रिस्क रिवॉर्ड था, मतलब वन टू टू के आसपास, 60 पॉइंट्स मान लो, चलो, ठीक है। banknifty 39,900 पे था, इसमें 300 पॉइंट का टारगेट था, ठीक। और अपना एसएल कितना था, 100 पॉइंट्स का, मतलब मोटा मोटा मान के चलो कि आपने 250 पॉइंट्स banknifty में कैप्चर करे और आपने तकरीबन 50 पॉइंट्स nifty में कैप्चर करे। मैं मान के चलता हूँ आपने 100 क्वांटिटी करा है, ठीक है, ज़्यादा अभी इसमें एक एग्जांपल के साथ चलना समझ रहे हैं, ठीक है। इसमें भी आपने 100 किया है, दैट मीन्स आपने 5000 रुपीज़ इसमें निकाले और आपने इसमें 25,000 रुपीज़ निकाले, टोटल आपने 30,000 निकाले और लोगों ने निकाले, स्क्रीनशॉट्स आए मेरे पास, ठीक है। मैं आपको इसमें एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अब आपका नेक्स्ट ट्रेड, अब आप यहाँ पे देखो नीचे nifty का, nifty का अपना एक और ट्रेड लिया जिसमें अपना एसएल हिट हुआ था यहाँ पे, ठीक है। सिर्फ nifty करा था, बाय किया था 570 पे, 530 अपना एसएल था और 610 और 640 अपना टारगेट से। अब इसको नीचे से ध्यान से सुनना, आज के दिन हम लोगों ने और भी ट्रेड्स लिए थे लेकिन सब में कॉस्ट टू कॉस्ट थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके निकल गए थे, ठीक है।
यहाँ पे यहाँ पे जो मैंने मैसेज फ्लैश किया था 550 पे आपको नियर अपना इतना 550 555 के पीछे निकल जाओ बिफोर एसएल, ठीक है ना। एसएल अपना 40 था लेकिन हम यहाँ पे निकल गए, यानी 15 पॉइंट्स का हमने इसमें एसएल लिया, ठीक। अब ध्यान से समझना, आपका एसएल पॉइंट कितना था जो कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। अभी मैं फ्यूचर के बेसिस पे लग रहा हूँ, आप कॉल का कैलकुलेशन जो है वो आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, how to calculate stop losses in call and puts, वो आप उसमें से निकाल लेना। मैं अभी आपको मोटा मोटा ताकि कैलकुलेशन आपको आसान लगे, ठीक है। यहाँ पे आके हम लोगों ने nifty का बाय ट्रेड लिया, इसमें अपना एसएल समवेयर अराउंड इस पॉइंट का था 40, कितना देखा था हम लोगों ने अभी 30 पॉइंट्स का चलता, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, जो भी आपने आज प्रॉफिट किया है किसी भी कंडीशन में आपको रिस्क उसका 40 टू 50% से ज़्यादा नहीं लेना है, यानी कि आपने 10,000 का रिस्क लेना है। कैलकुलेटर कैसे होता है, स्टॉप लॉस का कैलकुलेटर कैसे कैलकुलेट होता है, जो भी लॉस आप ले सकते हो, लॉस आप बेयर कर सकते हो, उसको डिवाइड कर दो नंबर ऑफ पॉइंट से, ठीक है, ठीक। अब टेन थाउजेंड रुपीज़ का आप लॉस ले सकते हो, इससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते। तो आपने क्या किया, टेन थाउजेंड रुपीज़ को डिवाइड कर दिया फोर्टी से, यानी कि आप किसी भी कंडीशन में टू फिफ्टी से ज़्यादा क्वांटिटी नहीं ले सकते, ठीक है, आपको लेनी ही नहीं है चाहे कुछ हो जाए। अब यहीं पे ही मैंने क्यों धीरे धीरे, आपने वहाँ पे बीच में कहीं नोट देख लेना, आपने नोट पड़ा हुआ था कि मैंने कहा जितना जो जो आ रहे हैं हम निकालते जाओ ताकि छोटा मोटा प्रॉफिट हो या कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाओ। रीज़न क्या है, दिन खराब नहीं होना चाहिए, मतलब आप घर पे पैसा लेके आना चाहिए। अब आपको कहना है नहीं मुझे सिर्फ फाइव थाउजेंड रुपीज़ देने हैं, तो आपने फाइव थाउजेंड रुपीज़ को डिवाइड कर दिया फोर्टी पॉइंट से, जो भी आपका एसएल बन रहा है, ठीक है, one twenty five quantity, one twenty five नहीं होती, हंड्रेड क्वांटिटी nifty की होती है, तो आप उतना करो। आप देखो सेकंड ट्रेड मैंने banknifty का नहीं लिया, क्यों नहीं लिया, बिकॉज अगर दोनों में एसएल हिट होता तो पता लगा दोनों से प्रॉफिट कम हो जाता। इसीलिए मैं हमेशा एक चीज़ बताता हूँ कि जो भी करना है प्रॉफिट से करो। अब इसी को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं, इसको एक्सटेंड कैसे करते हैं कि हम लोग जो सेकंड वाला पॉइंट है ना हमारा, कि हम लोग क्यों प्रॉफिटेबल नहीं बन पाते या फिर हम लोग किस तरीके से प्रोफेशनल trading करें। हमेशा याद रखो, हमने लेट से हम एक शू मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, ठीक है, उस शू की जो मार्केट प्राइस है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ की है, एग्जाम्पल ले रहे हैं। इसकी आपकी एक शूज़ की फैक्ट्री इमेजिन करो, आपका कोई भी एडिडास वगैरह का शूज़ है, ठीक है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आती है, टोटल कॉस्ट वगैरह आती है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़, तो आपको प्रॉफिट लेट से बचता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। लोग गलती पता है कहाँ करते हैं, आप इसको trading को बिजनेस की तरह समझो। लोग कहते हैं कि हमें सिर्फ पाँच हज़ार रुपये चाहिए ही चाहिए, ये पच्चीस सौ रुपये अपने को लगाने नहीं है। आपने एक फैक्ट्री लगाई होगी, लेट से फैक्ट्री की कॉस्ट आपकी टेन लाख रुपीज़, जितना एक एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है, टेन लाख रुपीज़ का आपने लगाया, कैपिटल मान लिया, ठीक है। अब आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ कमाने तो हैं, लेकिन ये टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ गंवाने नहीं है। ऐसा प्रैक्टिकली सोचो ना, आप सिर्फ कमाने कमाने के बारे में सोचोगे, आप एसएल्स नहीं दोगे तो मार्केट में आप कैसे कमा सकते हो। हाँ, आपको करना क्या होता है, पोजीशन साइजिंग, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि आपने एक बार प्रॉफिट कर लिया, उसके बाद पोजीशन साइजिंग अपनी मेंटेन करके चलो या फिर ट्रेड को स्क्रीन क्लोज कर दो।
धीरे धीरे करके जब आप प्रोफेशनल trading करते हो ना, तो आपको विल पावर अपनी स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, सामने ट्रेड दिख रहा है और ट्रेड नहीं लेना है, करेक्ट, वैसा करके। तो आपको आ, लोग गलती क्या करते हैं कि यहाँ पे इसको कॉस्टिंग ही नहीं मानते हैं। आप ऐसा मान के चलो कि ये आपकी जो लॉसेज है, this is a part of your business, ये आपकी कॉस्ट है, आपकी जेब से जानी ही जानी है। आपको मैं सच बता रहा हूँ, द मोमेंट मैंने ये रियलाइज किया, स्टॉप लॉसेस देने मार्केट को शुरू करे, उस दिन से लेके आज तक आपको करना क्या है, यहाँ पे मार्जिन को इंप्रूव ही तो करना है ना। आपकी अगर ये कॉस्ट रिड्यूस हो गई, जैसे लॉसेस का अमाउंट कम होकर टू थाउजेंड कर दिया और इसको सिक्स थाउजेंड कर दिया, तो प्रॉफिट और बढ़ जाएगा, यही तो चीज़ है। लेकिन आप ये सोचो कि मैं इस 2500 को ख़त्म कर दूं और सिर्फ और सिर्फ मेरे पास पैसा आएगा, वैसा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। कहीं भी जाओगे आप, कितना भी आपको सेटअप मिल जाए, कितना भी हो जाए, लेकिन परफेक्टली कभी नहीं मिलेगा। और आपको याद रखना, ट्रेडर तभी बनोगे जब आपका रिस्क मैनेजमेंट और साइकोलॉजी होगी। और एक चीज़ और बता दूं, चाहे मैं हूं या कोई भी और हो, ठीक है, आपको सिखाता सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस ही है। जो आपका शेयर बाजार में एक्सपीरियंस है उससे बेहतर कोई भी टीचर नहीं होता इस मार्केट के अंदर। लेकिन आप अपनी ट्यूशन फीस को रिड्यूस कर सकते हो अगर आप दूसरों की गलतियों से सीखो। ये गलतियां मैंने भी करता था, मैं लॉसेस को एक्सेप्ट ही नहीं करता था। मुझे यहाँ पे ब्रेकआउट दिखा, ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिखा, यहाँ पे क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा खरीद लिया, और यहाँ पे इवेंचुअली होता क्या था, ये टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ किसी दिन दस हज़ार रुपये, किसी दिन बीस हज़ार रुपये, किसी दिन पच्चीस हज़ार रुपये हो जाते थे। मेरे को प्रॉफिट तो पाँच हज़ार रुपये का ही मिलता है, लेकिन मैंने कॉस्ट दे दी बीस हज़ार रुपये की, वहाँ से लॉस देने शुरू हुए। अपना सिंपल एक चीज़ बनाओ कि सिक्स टू सेवन ट्रेड्स आपके प्रॉफिटेबल बने, one is to one point five का एटलीस्ट हो, और उसके बाद ऐसे करो। और जो भी प्रॉफिट रिड्यूस होने वाली बात होती है ना, और जो भी लोग ये कहते हैं कि मैं दिन में प्रॉफिट करता हूं और लास्ट में कर, आ, जाता हूं तो लॉस करके जाता हूं, प्रैक्टिकली मैं कैसे मान सकता हूं कि इंट्राडे के अंदर, चलो ओवरनाइट पोजीशन में तो आपको कल गैप डाउन और गैप अप लग गए, क्या आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का अगर प्रॉफिट हो रहा है, उसके बाद ये क्या अगले ही सेकंड में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ माइनस में हो सकता है? प्रैक्टिकली बताओ, ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता ना। इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, फिर आप कैसे कर सकते हो लॉस? आपने क्या करा होगा, इस थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्रॉफिट कमाने के लिए टू फिफ्टी क्वांटिटी रखी होगी, और अगली बार आप थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस हो गए, जो भी व्हाटसोएवर रीजन होगा, और इस केस में आपने थाउजेंड क्वांटिटी रख दी, तो आपके पॉइंट्स तो उतने ही गए, लेकिन आपको लॉस बड़ा लग गया। अब क्या होता है, मैं आपको ये ना सारी चीज़ें प्रैक्टिकल है, मतलब ऐसा नहीं कि कहीं से आपको मिल जाएगा बुक्स वगैरह में, ये सब जो जो हमारी माइंडसेट में आता है, मुझे I am sure आपके भी माइंड में आता होगा। वो क्या आता है सिंपली कि एक बार मैंने थर्टी थाउजेंड रुपीज़ स्क्रीन पर प्रॉफिट देख लिया ना, उसके बाद अगर ये रिड्यूस होकर ट्वेंटी थाउजेंड हो गया ना, तो मेरे दिमाग में सिर्फ एक बात आती है, ये ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड हो जाए, एक बार एक बार ये आ जाए फिर मैं निकाल दूंगा। क्यों? सिंपल एक लॉजिक लगाओ, अगर जो प्रॉफिट कमाया है उसको 50% का ही रिस्क लेना है अगले उसमें ट्रेड में, चाहे कुछ हो जाए, 50 का नहीं लेना है, 25 का लेना है। और पोजीशन साइजिंग मैंने आपको बनानी सिखा दी है, अगर इसे आपको ऑप्शंस में पोजीशन साइजिंग करनी है तो आपको trading में उसमें मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन losses is the part of the business and your experience is the best teacher for you, not anyone else. ये बात हमेशा याद रखना। I hope आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.